नमस्कार दोस्तों, बीपीएससी शिक्षक पीआरटी का एग्जाम खत्म हो चुका है और प्राइमरी शिक्षक में पिछले बार देखा गया था कि कट ऑफ क्वेश्चन का लेवल काफी टफ था, लेकिन इस बार हम, हम रिव्यू भी किए हैं तो छात्रों का कहना था कि कहीं ना कहीं जो क्वेश्चन का लेवल था पिछले बार से काफी ठीक ठाक था और जो भी छात्र आए थे काफी खुश थे। क्वेश्चन का लेवल देखकर सभी लोग कह रहे थे कि अधिकतर हम लोग अटेम्प्ट भी लिए हैं, लगभग सौ परसेंट अटेम्प्ट लिए हैं और सभी का कहना था कि हमारा अच्छा खासा स्कोर आ सकता है। और इस पूरे मुद्दे पर बात करने के लिए हम गुरु रहमान सर के साथ हैं। सबसे पहले सर स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर एग्जाम का पेपर देखे हैं सर?
हाँ, एग्जाम का पेपर मैंने देखा और माननीय अतुल प्रसाद ने कहा था कि इस बार फ्रेंडली क्वेश्चन रहेंगे, प्रायोगिक क्वेश्चन रहेंगे, तो निश्चित रूप से पिछले वर्ष की तुलना में क्वेश्चन का स्टैंडर्ड उससे हल्का था, लेकिन मॉडरेट था, मॉडरेट था और एनसीईआरटी और एससीईआरटी बेस्ड था, लेकिन पिछले वर्ष की तुलना में क्वेश्चन बहुत हल्का थे।
हम्म। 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 हाँ। हाँ। हम्म,
कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं थे जिस क्वेश्चन में लड़कों को बहुत दिमाग लगाने की आवश्यकता पड़ी हो या बच्चों के दिमाग से नहीं गुजरा हो।
अच्छा।
इसलिए हम कह सकते हैं क्वेश्चन मॉडरेट था, इजी थोड़ा कम, लेकिन मॉडरेट निश्चित रूप से था।
मतलब क्वेश्चन ऐसा था कि छात्र बना देंगे उसको।
हाँ, छात्र बना छात्र बनाए हैं, बनाए मैंने आप, आपका भी रिव्यू में देख रहा था, बात बच्चों से बात हुई तो उन लोगों ने कहा कि पिछले बार की तुलना में बहुत हल्का है गुरु गुरु जी।
अच्छा।
तो यानी हल्का का मतलब ये नहीं कि बिल्कुल हल्का है, लेकिन पिछले वर्ष के तुलनात्मक अध्ययन किया जाए तो वैसी परिस्थिति में हल्का है। और अतुल प्रसाद सर ने जो कहा था कि जो फ्रेंडली रहेगा, स्टूडेंट फ्रेंडली रहेगा, उस आधार पर है।
हम्म।
यानी पिछले वर्ष में ऐसा था कि कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जिसका आंसर अलग अलग तरह के लोग अलग अलग दे रहे थे, लेकिन इस बार कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं है जिसमें आंसर खोजने की आवश्यकता पड़े।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, तमाम छात्र सर एक महीने का एक टाइम दिया गया था इनको प्रिपरेशन करने का, और उसमें ऐसा देखा गया कि जो क्वेश्चन भी पूछा गया है उसी के अनुसार पूछा गया है, क्योंकि समय भी काफी कम दिया गया था सर।
देखिए, हाँ बिल्कुल समय कम दिया गया था, लेकिन क्वेश्चन अच्छे थे और अतुल प्रसाद सर ने जो कहा उसी अनुसार उन्होंने क्वेश्चन दिया।
हाँ, सर जैसे ही एग्जाम समाप्त होता है वैसे ही छात्र कट ऑफ को लेकर काफी परेशान हो जाते हैं। अब अब तो ये देखने को मिल रहा है कि पांच से छह घंटे के अंदर आंसर की भी बीपीएससी दे दे रही है, तो काफी छात्र टेंशन में आ जाते हैं कि क्या कुछ रहने वाला है, कट ऑफ मेरा इतना अगर सही हो रहा है तो कितना कट ऑफ जा सकता है। सर आपके अनुसार पे, पेपर का एनालिसिस कर चुके हैं सर आप, छात्र भी रिव्यू दे चुके हैं, उनका कितना मतलब आ, आ सकता है नहीं आ सकता है, कितना मतलब कट ऑफ जा सकता है सर?
देखिए, मैं बिना लाग लपेट के किसी को खुश करने के लिए नहीं बोलूंगा, जो बोलूंगा स्पष्ट बोलूंगा।
हाँ। अच्छा।
और मैंने बच्चों से पूछा, रिव्यू देखा, आपका रिव्यू देखा, बच्चों से पूछा, बहुत सारे बच्चे हमारे दिए पेपर, पेपर का गहनतम अध्ययन किए, तो उसमें हम देखिए पहले आपको बताते हैं, उसके बाद मैंने तैयार किया कि पिछले बार में क्वेश्चन उतना टफ होने के कारण सड़सठ आया था, गया था जनरल का,
पेपर देखे सर। हाँ। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल सर। पिछले बार तो कह रहे थे कि पेपर काफी टफ था, तब भी अच्छा।
तब भी सड़सठ आया था, यानी उतना टफ में सड़सठ आया था।
हाँ।
तो इस बार अठहत्तर से अस्सी के बीच में कट ऑफ जनरल का रहेगा, उस यस अठहत्तर से अस्सी, उससे कम जाने की संभावना नहीं है, क्योंकि पिछले बार के क्वेश्चन और इस बार क्वेश्चन में आसमान जमीन का अंतर है।
अठहत्तर से अस्सी सर। हम्म।
और सबसे बड़ी बात आपको हम बता दें कि इसमें बाहरी स्टेट के लड़कों की संख्या साठ प्रतिशत के लगभग है, और जो निश्चित रूप से इसी की तैयारी करते ही है सालों भर, तो इस बार अठहत्तर से अस्सी से कम कटअप जाने की कोई संभावना नहीं है।
हम्म। अच्छा। मतलब अदर स्टेट हो या जिस तरह से पिछले बार भी देखा जा रहा था कि सड़सठ था, उतने हार्ड लोग बोल रहे थे कि हार्ड पेपर था, तो कहीं ना कहीं अदर स्टेट वाला भी एक फैक्टर है जो कट ऑफ को हाई करेगा सर।
बहुत बड़ा फैक्टर है, बहुत बड़ा फैक्टर है।
हाँ।
सिक्सटी परसेंट स्टूडेंट बाहर के हैं और रिव्यू में भी बहुत जनरल में, क्योंकि बाहर के लड़के हैं तो जनरल में ही आएंगे, तो जनरल में है, इसलिए जनरल का अठहत्तर से अस्सी किसी भी हालत में अठहत्तर से अस्सी से कम नहीं होगा, इतना दिमाग रखें।
हाँ। जनरल में। हाँ। हम्म। हम्म।
एक दो क्वेश्चन इधर उधर बढ़ जाए घट जाए उसकी मैं बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन अठहत्तर से अस्सी करेक्ट उनका कटअप जाने वाला है, इस बार तय है।
अच्छा। अच्छा। एक
दूसरी बात, ईडब्ल्यूएस में पिछले बार छप्पन था, लेकिन इस बार बहत्तर से कम नहीं जाएगा।
हम्म। तमाम एनालिसिस करने के बाद sir category wise cut off दे रहे हैं, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो। सर बहुत ही मतलब अच्छे से एनालिसिस किए हैं, पिछले बार का भी कट ऑफ सर लेकर आए हैं और उस कट ऑफ को देखते हुए, उसके एग्जाम के पेपर को देखते हुए और इस एग्जाम के पेपर को देखते हुए सर ने कट ऑफ तैयार किया है। तो जिनको भी, जो भी लोग एग्जाम दिए होंगे सर के कट ऑफ को जरूर देखिएगा। अच्छा सर, एडब्ल्यू एस क्या होने वाला है?
हाँ, जैसे ईडब्ल्यूएस पिछले बार छप्पन था, लेकिन इस बार बहत्तर से कम नहीं होगा।
हाँ। बहत्तर रहेगा।
यस, बहत्तर से कम नहीं होगा, बढ़ सकता है, कम नहीं होगा, याद रखिए।
अच्छा। EBC sir?
EBC पहले पचपन था, इस बार सत्तर से बहत्तर कम ईबीसी वालों का नहीं होने जा रहा है, ये बात दिमाग में बैठा ले।
हाँ। हम्म। हम्म।
बीसी पिछले बार साठ था, इस बार चौहत्तर से कम नहीं होगा, चौहत्तर होना ही चाहिए, चौहत्तर से कम नहीं होगा।
हम्म। अच्छा। हम्म।
एससी छियालीस था, लेकिन इस बार एससी अड़सठ से कम नहीं होगा।
हम्म। हाँ।
क्वेश्चन का पैटर्न देख बता,
मतलब इस बार कट ऑफ में आपको पंद्रह से बीस नंबर, अठारह नंबर, बारह नंबर बढ़ने की संभावना।
निश्चित इतने बढ़ने की संभावना है। क्वेश्चन के स्टैंडर्ड को देखने के बाद यही लग रहा है कि पंद्रह बीस नंबर भी बढ़ जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी।
अच्छा।
और एसटी का छियालीस था तो उनका उनहत्तर कटअप जाएगा किसी हालत में,
हम्म। मतलब पैंसठ, छियासठ, इन सब के एक दो नंबर अप डाउन हो।
हाँ, एक दो नंबर अप डाउन होगा।
हाँ।
और और तो हैंडीकैप्ड हैं उनका पचास गया था, इस बार पचपन से साठ जाएगा उनका।
मतलब काफी गैप देखने को मिल रहा है सर इस बार के कट ऑफ में। ऐसा नहीं लगता है कि पेपर कुछ ज्यादा इजी आ गया है क्या सर?
ज्यादा इजी नहीं, पिछले वर्ष के तुलना में जो पिछले बार जो पेपर आया और उस पिछले वर्ष के टफ पेपर में जो कट ऑफ गया वो एक बहुत बड़ा फैक्टर बनेगा।
हम्म।
दूसरा फैक्टर बनेगा कि सिक्सटी परसेंट लड़के बाहरी स्टेट के हैं जो इसी के लिए सालों भर पढ़ते हैं, टीचर के लिए भी वो फैक्टर बनेगा।
हम्म।
तो निश्चित रूप से इतना कट ऑफ में बढ़ोतरी होगी। क्वेश्चन अच्छा था, टफ नहीं था, मॉडरेट था, यानी कि कोई छात्र बनाया है, छात्र जम के बनाया है।
छात्र बनाए हैं। सर फीमेल के कट ऑफ में सर काफी उतार चढ़ाव रहता है। सर फीमेल का कट ऑफ पिछले बार हमको लगता है कि पचपन के आसपास या संतावन के आसपास रहा था सर।
देखिए, पिछले बार फीमेल का भी मैंने बताया है, पिछले बार जनरल फीमेल का गया था संतावन, इस बार अड़सठ से कम वो सपना देखना छोड़ दे,
अच्छा फीमेल का भी लाए हैं सर। संतावन। अच्छा मतलब दस ग्यारह नंबर का अंतर रहेगा।
यस दस ग्यारह नंबर का अंदर रहेगा। ईडब्ल्यूएस का गया था अड़तालीस, इस बार पैंसठ से छियासठ के बीच रहेगा उनका कटअप।
हाँ। अच्छा।
उसके बाद आपको ईबीसी का चौवालीस गया था, इस बार बासठ से कम नहीं होगा।
हम्म।
बीसी का पचास गया था, इस बार साठ से पैंसठ के बीच में होगा।
हम्म।
एससी का उनचालीस गया था, इस बार पचपन पचपन होगा और एसटी का पचपन से अंठावन के बीच में होगा। इन तमाम बच्चों को KABIL News के माध्यम से मैं बेटियों और बेटों को बता रहा हूं कि जो कट ऑफ मैंने बताया है पूर्ण विश्लेषण के पश्चात और पिछले वर्ष के क्वेश्चन और इस वर्ष के क्वेश्चन के गहराई से आपको तुलनात्मक अध्ययन करने के पश्चात और बच्चों के रिव्यू को जानने के पश्चात ये मैंने कट ऑफ बताया है। आप लोग हो सके तो KABIL News का ये देख के उतार लीजिए किसी कॉपी पर, इससे ज्यादा फ्लक्चुएशन नहीं होने जा रहा है।
कम रह सकता है ज्यादा नहीं।
हाँ, कम रह सकता है, ज्यादा नहीं। अब इससे ज्यादा ज्यादा नहीं जाएगा, दो तीन नंबर घट सकता है।
सर जैसे फीमेल का कट ऑफ है एडब्ल्यूएस का पिछले बार 48 गया था तो इस बार हो सकता है सर 60 के आसपास जाए क्योंकि अदर स्टेट में फीमेल में अदर स्टेट में तो सर कुछ ज्यादा लड़के हैं सर फीमेल में भी अदर स्टेट वाली लड़कियां बहुत है लेकिन ईडब्ल्यूएस में तो संख्या बिहार की रह सकती है तो कुछ कट ऑफ कम रह सकता है सर बासठ के आसपास कह सकते हैं।
बहुत अगर कटअप का, तो मैं तो बोल ही रहा कि दो तीन नंबर घटा सकते हैं आप।
हाँ।
तो अगर पैंसठ हम बोल रहे हैं तो आपको हो सकता है बासठ हो, हो सकता है तिरसठ हो, हो सकता है चौसठ हो, हो सकता है इकसठ हो, लेकिन अगर आप चाहिए कि जो अड़तालीस था उसके बावन तिरपन चौवन पचपन पर हो जाए तो नहीं होगा।
हाँ। हाँ। हम्म। मतलब फीमेल के कट ऑफ में पचपन से अड़सठ के बीच में फीमेल का कट ऑफ रहेगा हर कैटेगरी का।
हाँ, श्योर श्योर श्योर, हाँ हाँ, हर कैटेगरी का।
और लड़कों का बोले तो ओएच का पचपन और अधिक से अधिक अस्सी रह सकता है।
हाँ, ओ एच का पचपन और अधिक से अधिक अस्सी, पचपन से अस्सी लड़कों का।
हाँ मतलब पचपन से अस्सी लड़कों का।
हाँ, thank you, thank you, thank you.
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद sir. तो जैसा कि सुन रहे हैं सर का साफ कहना है कि चूंकि तमाम ऐसी फैक्टर हैं जो कट ऑफ को निर्धारित करते हैं, चूंकि अदर स्टेट वालों की संख्या इस बार ज्यादा है और वो लोग जनरल में ही फाइट करते हैं, तो अदर स्टेट वाले लड़कों की कट ऑफ कुछ ना कुछ हाई रहेगा इस बार। तो पिछले बार सड़सठ गया था और इस बार सर कह रहे हैं कि अठहत्तर से अस्सी रहने वाला है। सेम वैसे ही फीमेल में भी कह रहे हैं सर कि इसमें भी जनरल का कट ऑफ हाई रहने वाला है, पिछले बार संतावन गया था तो इस बार सर ने अड़सठ दिया है फीमेल का कट ऑफ। बाकी कैटेगरी वाइज दो चार नंबर का अंतर है सर, जिस तरह से बताए हैं आप लोगों को, आपका जो भी कैटेगरी होगा उसका, उसका कट ऑफ आप लिखना चाहिएगा तो लिख लीजिएगा। बाकी सर कट ऑफ बहुत अच्छा देते हैं। पिछले बार बीपीएससी में सर ने कहा था कि एक नब्बे से पंचानवे कट ऑफ रहेगा, हमारे ही चैनल पर बोले थे सर, और देखा गया कि इक्यानवे पॉइंट पांच कट ऑफ गया। तो सर का एक बड़ा अनुभव है और अनुभव के साथ दिए हैं, पूरा एनालिसिस के साथ दिए हैं और कैटेगरी वाइज कट ऑफ दिए हैं। तो सर की बातों से आप कितना सहमत है, कितना असहमत हैं, आप इस पूरे कट ऑफ के बारे में आपकी क्या राय है, अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। आप देख रहे थे KABIL News। जय हिंद।